So, जैसे कि अभी हमने सीख लिया how to switch to backdrop, हमने backdrop कैसे change करना है, once backdrop से second backdrop में हम अपने character को लेखे जा सकते हैं, अब हम सीखेंगे how to make a story interactive और उसमें हम choose करेंगे character and backdrop again and we'll change color effect, तो अब हम color effect लेंगे और we'll see कि अगर मुझे color effect change करना है तो कैसे करेंगे and उसमें और interesting हम सिखेंगे कि हमें voice, कैसे अगर मैंने कोई character है तो वो मेरी voice में बोली तो आपने देखेंगे जब animated story देखते हो तो आप लोगों की voice बच्चों के आवाज होती है, तो आप अपनी voice भी record कर सकते हैं, इसमें कैसे करते हैं, वो भी हम सिखेंगे, तो पहले मैं जा कि मुझे mountain today की photo से मिल गया मुझे, so mountain पे हम click करेंगे and I will delete this, तो मुझे यह right side में से यह sprite ठाना है, because मैं यहाँ पर character, दूसरा एक animal नेती हूँ अभी, चूजा, तो मैं को animal में जाना है, and I will choose character in animals as, I will choose this one, unicorn, so I have taken this, तो देखिए, यह horse है, यहाँ पर इसका नाम unicorn है, तो अब मैं इस पर अभी कुछ कमा instruction दूँगी, code के थूँ, तो code में, अब मुझे जाना है left side में, okay kids, so left side में, अब हम इसमें sound पे add करेंगे, तो हम 3 चीज़े सिखेंगे, सबसे पहले हम इसको क्या, मैंने बता है, हमेशा लेना है, event में जाना है, when green flag click, तो आपको लेना है, script area में, मैंने उसको drag and drop कर दिया, script area में, okay juniors, now listen, अब हमको इस character में क्या डानना है, अभी मुझे color effect देना है, तो I have to go to, मुझे code में जाना है, looks में, कहां जाना है, looks में, and I want to change the color effect, so मैंने यहाँ पर change color effect, यहाँ से drag किया and I drop, तो यहाँ से मैं चाहती हूँ कि वो जल्दी color change करे, तो यहाँ पर fast में चाहती हूँ color effect change आए, तो वो हमने डाल दिया है, तो अब मैं चाहती हूँ, कि एक sound भी हो जाए, क्योंकि अभी हमने वो try नहीं कहा, तो अब हम इस में add करेंगे sound, तो sound के रिए, simply हमें sound में जाना है, and I will take a start sound, so magic spell, so यहाँ पर मैंने ले लिया है, अगर मुझे चाहती हूँ कि record वो हम करेंगे, पहले मैं इसका पहले दिखा दोती हूँ magic spell, मतलब कैसे sound effect और color effect change होगा, आप यहाँ पते की unicorn, तो मैंने instruction दे दिया, script area में मेरी का, यहाँ पर story को कैसे interactive color effect, कैसे इसका कैसे effect है का, we'll see here, तो we'll go here simply and see, यहाँ पर इसका color change हो रहा है, तो यहाँ पहले कौन सा color था, again I will show you, so it going to be keep a change in the color, तो देखिए उसके colors different होते जा रहे है, so this is a magic spell, जिसमें आपको sound भी सनाई दे रहा है, and you can see the changes in the color of this unicorn, so you find it interesting, right, so अब हम इसमें अपना गर voice record करना है, तो I can go simply click on the record, और मैं चाहते हो बोले, hello, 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 so यहाँ पर voice record हो गया, तो I will stop here, and I will save this, and अब मैं इसको को description में जाके, एक play a sound recording तो देखिए, अब मैं यह निकाल देते हो, और either weekend ठी गई पर यह तू नो सुन देते हैं, so you can hear this, right, so देखा कैसे हो सकता है, तो अगर आप चाहते हैं कि यह हो जाए, तो मैं जाओं कि right click पे, and I will delete from the left, and मुझे अगर यही वाला recording वाला voice रखना है, so वो भी हम रख सकते हैं, तो इस तरह कैसे color effect भी change, अगर मुझे चाहते हूं कि उसका color effect थोड़ा slow change हो, तो we can choose that also, और इसमें देखी कैसे difference आएगा, see, उसका color, difference होता जाएगा इस तरह के से, so you can choose color effect by, जो भी आपको speed में देना है, whatever, जब हमेने एक story का सकते हैं, तो उसमें यह हम कैसा लेना है, वो अपनी उपर है, so इस तरह के से आप color effect change का सकते है, and you can record your own voice here, and आप poem भी गा सकते हैं, कोई भी एक backdrop लेके, आप किसी character को place अपनी photo भी डाल सकते हैं, and उससे फिर आप अपना ऐसे poem बोल रहे हो भी दिखा सकते हैं, अपनी voice में, okay, so now moving to the next step, आप हमने सीफ लिए, how to make your story more interactive, and उसमें हमने voice add करके देखा, and change color effect करके देखा, and now moving to the next step,